Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में। एक क्विक अपडेट लेते हैं हम लोग, फिर चार्ट पे चल के देखते हैं कि हमारा प्लान ऑफ एक्शन अभी यहाँ पे क्या होना चाहिए। मार्केट कैप वाइज अगर देखा जाए तो 98,000 सीआर की कंपनी है। एक स्टेबल पीएसयू बैंक है। स्टेबल किस हिसाब से कि return on capital employed, return on equity. PSU banks के हिसाब से देखो तो रिटर्न ऑन इक्विटी खास करके 15% की मिल रही है, तो एक अच्छी और स्टेबलाइज कंपनी है। 15% की अगर आरओई मिल रही है और 6% की आपको आपको सेल्स ग्रोथ है पिछले 3 साल की एवरेज, तो कहीं ना कहीं स्टेबल रिटर्न आपको प्रोवाइड करने वाली है। और इन केस अगर यहाँ पे बैंक अच्छा परफॉर्म करते हैं तो लगे हाथ बैंक ऑफ बड़ौदा भी उसमें अच्छा परफॉर्म करते नजर आएगा आपको। प्रॉफिट ग्रोथ अभी फिलहाल इधर बीच बढ़ी है, नीचे आएंगे सेल्स में देखोगे यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर तो मतलब 2012 से ट्रेलिंग 12 मंथ के अंदर तो ग्रोथ अच्छी है इनकी। फिलहाल अभी देखो तो one lakh two thousand two hundred seventy six crore में बात हो रही है, ये लाख नहीं है सिर्फ, करोड़ भी आगे लगा देना, तो अच्छी खासी सेल्स में ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। प्रॉफिट एंड लॉस में अगर आओगे यहाँ पे, सॉरी नेट प्रॉफिट में आओगे तो यहाँ पे देखोगे कि प्रॉफिट भी काफी तेजी से बढ़ते नजर आ रहा है। नीचे आएंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में, प्रमोटर्स की होल्डिंग कम हुई है बट एफआईज और डीआईज की होल्डिंग यहाँ पे कंपैरेटिवली बढ़ी है और पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है। तो फिलहाल अभी मतलब देखो अगर आपको स्टेबल रिटर्न चाहिए, पोर्टफोलियो के लिए रिटर्न चाहिए, तो वैसे तो पीएसयू बैंक बहुत ज़्यादा नहीं खरीदते हैं, प्राइवेट बैंक ज़्यादा बेटर होंगे, लेकिन अगर आपको पीएसयू बैंक उस केस के अंदर बाय करना है तो बैंक ऑफ बड़ौदा एक अच्छा यहाँ पे आपका रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है अपने पोर्टफोलियो के अंदर। और पीएसयू बैंक में भी थोड़ी बहुत हमें लगता है कि माइनर रैली और होगी, थोड़ी बहुत होगी तो। और एक चीज़ आप लोग ध्यान रखना है कि बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड ही है, तो चाइना के अंदर क्योंकि पैनिक चल रही थोड़ी बहुत, तो बैंकिंग सेक्टर पे उसका असर पड़ सकता है। तो अगर बैंक गिरेगा तो इसी रीज़न से गिरेगा, और कोई आसपास तो हमें कुछ खास नज़र आ नहीं रहा है कि बैंक को लेके गिर जाए। चाइना में देखो प्रॉब्लम होगी, बैंकिंग सेक्टर वहाँ पे डिफॉल्ट करेगा तो यहाँ के बैंकिंग सेक्टर पे भी सेंटिमेंटल वैल्यू पे इफेक्ट पड़ेगा, थोड़ा बहुत यहाँ पे गिरेगा, ऑल्दो चाइना जितना नहीं गिरेगा लेकिन फिर भी एक फॉल तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो उस केस के अंदर। अभी के लिए एक चीज़ आपको याद रखना है कि 186 के नीचे अगर यहाँ पे मार्केट जाती है, मतलब स्टॉक प्राइस नीचे क्लोजिंग देती है, थोड़ा सा डाउन साइड पॉसिबल है, टारगेट्स फिर आपके 175 के आसपास के मिल सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे अगर 195 के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो फिर टारगेट आपको 210 के आसपास के देखने के लिए मिल सकते हैं। और फिर एक बार ऑल टाइम हाई ब्रेक किया तो थोड़े समय तक धीमे धीमे चलते चलते 15 से 20% आपको और प्रोवाइड कर सकता है इजीली। अभी इसी के साथ फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.